तो फिर से welcome है RANCH SIMULATOR के एक और नए एपिसोड में। और पिछले एपिसोड में मैंने COW BARN दिखाया था कि मैं CUSTOM COW BARN बनाने वाला हूँ। तो उस COW BARN का काम मैंने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया है, मतलब बेसिक जो स्ट्रक्चर का काम था वो कंप्लीट हो गया है। और ये सामने जो यहाँ पे है मैं दिखा देता हूँ, काउस को मैंने यहाँ पे मूव नहीं किया है। तो यहाँ पे सारा रूफ का काम भी हो गया है और ये सारा इधर की बाउंड्री वगैरह का काम भी हो गया है, मैं यहाँ से दिखा देता हूँ। तो इधर मैंने खाने का और पानी का इंतजाम भी कर लिया है। और यहाँ पे जो मैंने लास्ट में एक COW मूव की थी उस COW को मैं वापस लेके चला गया हूँ वहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे खाने और पानी का इंतजाम नहीं था और इसको बनाने में काफ़ी टाइम लगने वाला था। तो मैंने कहा कि जब मैं उस COW को भी इकट्ठा सबके साथ ही यहाँ पे ले आऊँगा, सारी काउस के साथ। बाकी यहाँ पे मैंने ये अभी जो खाने का और पानी का लगाया है, इनके लिए मुझे प्लैंक्स परचेस करके लेके आने हैं और कुछ प्लैंक्स यहाँ पे कम पड़ गए थे, इसके लिए वो भी लेके आने हैं। और बाकी प्लैंक्स लाते ही यहाँ का ये जो है काउस को मूव करने के लिए रेडी हो जाएगा। और बाकी ये मुझे एक मेटल पीस का बॉक्स मिल गया था और एक एक कंक्रीट मिल गई थी। और अभी मुझे यहाँ पे खाने का और पानी का इंतजाम करना है, तो मुझे यहाँ पे ग्रेनरी और विंडमिल भी लगाने पड़ेंगे। तो अभी मैंने विंडमिल और ग्रेनरी का यहाँ पे सोचा है, अब एक बार लगा के मैं चेक भी कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि यहाँ पे ग्रेनरी ठीक रहेगी और यहाँ से पूरा कवर भी कर लेगी। तो एक बार मैं चेक कर लेता हूँ यहाँ से। तो ये मैंने इसकी रेंज का ऑन कर दिया और ये यहाँ पे पूरा कवर कर रहा है इस साइड से, तो और इस साइड से और देख लेता हूँ। हाँ, इस साइड से भी पूरा हमारा COW BARN एक ही ग्रेनरी से कवर हो रहा है, तो इसी एक ही ग्रेनरी से सारा COW BARN कवर हो जाएगा। तो मैं विंड मिल भी इसके साथ ही लगा देता हूँ, विंड मिल भी कवर कर ही लेगी। तो विंड मिल का यहाँ पे बना देता हूँ साथ में इसके। तो विंड मिल यहाँ पे लगा दी। बाकी तो इनके लिए भी सामान भी लेके आना है और प्लैंक्स भी लेके आना है जो अंदर का काम है वो कंप्लीट करने के लिए। बट प्लैंक्स मैं भी परचेस नहीं करने वाला, क्योंकि प्लैंक्स मैंने जो है लेक के अंदर काफ़ी सारे रखे हुए हैं। तो मैं भी लेक के अंदर से उन काफ़ी सारे प्लैंक्स को सबको उठा के लेके आने वाला हूँ। और परचेज करने के लिए मुझे यहाँ पे चाहिए 275 मेटल पीस और 50 कंक्रीट। तो कंक्रीट का बैग तो मेरे पास एक पड़ा हुआ है जो मुझे मिल गया था। अब मैं देख लेता हूँ उसमें 50 के जी है कितना है। तो ये पूरा 50 के जी का ही है, तो कंक्रीट तो है, बस मेटल पीस लेके आना है। और मेटल पीस भी थोड़े से रखे हुए हैं। तो अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मेरे को चाहिए 125 और यहाँ पे 150, तो ये 275 के आसपास चाहिए। तो मैं अभी दो सौ पचास ढाई सौ के आसपास ले आऊँगा। तो ढाई सौ के आसपास में ये कि कुछ बच जाएंगे तो मैं उनसे लाइट भी बना लूँगा। और बाकी मैं अभी प्लैंक्स ले जाने के लिए लेने वाला हूँ ये वाली गाड़ी। बट उससे पहले क्या है मैं दिखा देता हूँ, मैंने काफ़ी सारे PIGS सेल कर दिए हैं। तो PIGS काफ़ी सारे हो गए थे, जो जो बड़े PIGS थे वो मैंने सेल किया। और अभी यहाँ पे आके जो है गेम लैग कर रहा है इन मुर्गे मुर्गियों की वजह से, क्योंकि ये मुर्गे मुर्गियाँ काफ़ी सारे हैं। और मैंने इनकी जो है अंदर खाने का और पानी के जो फूड ट्रफ्स और वाटर बोल्स थे वो काफ़ी पहले तोड़ दिए थे, मतलब 3 दिन हो गए हैं तोड़े हुए, बट अभी तक ये नहीं यहाँ पे इनको कुछ भी असर हुआ है। और ये अभी तक सारे के सारे ठीक है। भाई कुछ को मैंने स्किन करके डब्बे में भरा हुआ है, बाकी अभी बहुत सारे ये बचे हुए हैं। तो अभी ये जल्दी से इनका काम तमाम हो जाएगा, तो ये मैं इनको डब्बे में भर के सेल कर आऊँगा। बाकी EGGS मैं एक बास्केट सेल कर आया हूँ ऐसे भर के पूरी, और एक बास्केट ये रेडी रखी है। तो अभी इनमें भी काफ़ी सारे चिकन्स मैंने स्किन करके भरे हुए हैं। पहले मैं पिक्स दिखा देता हूँ।
कि PIGS मैंने कितने सारे सेल कर दिए हैं। तो PIGS मैंने काफ़ी सारे सेल कर दिए हैं और जितने भी PIGS हैं ये वो PIGS थे जो जो अभी छोटे छोटे थे और ये अभी जब बड़े हो जाएंगे मैं इनको भी सेल कर जाऊँगा, क्योंकि एक लिमिट के बाद बड़ा होने के बाद अगर PIGS को मैं रखूँ तो कोई फ़ायदा नहीं है, वो यहीं पे मर जाएंगे और मुझे उन्हें कूलर से भर के ले जाना पड़ेगा। तो अभी यहाँ से मैं एग की बास्केट तो उठा ही लेता हूँ, इसे तो मैं सेल कर ही आऊँगा। तो मैं अभी एग की बास्केट सेल कर दूंगा वहाँ पे, और बीच में RESTAURANT आएगा वहाँ पे सेल कर दूंगा। और ये वाली गाड़ी मैं लेके चलने वाला हूँ। और एक सेकंड एक सेकंड, इसका ट्रेलर तो जुड़ा ही नहीं था पीछे से, तो उसका ट्रेलर जोड़ लिया। और अभी से ही लेके चलता हूँ। एक बार पहले मैं RESTAURANT पे जो है ये एग सेल कर दूँ और उसके बाद लेक पे चलते हैं। लेक से मैं अपने सारे प्लैंक्स उठा के लेके आता हूँ, बट उससे पहले एक बार HARDWARE STORE भी चलना पड़ेगा क्योंकि वहाँ से मेटल पीस भी परचेस करने हैं। तो RESTAURANT तो मैं पहुँच गया हूँ, मैं एक बार गाड़ी को यहीं छोड़ता हूँ क्योंकि अभी बड़े वाला ट्रेलर अटैच है, तो बड़े वाले ट्रेलर अटैच होने पे होता ये है कि वहाँ पे ईजिली ट्रेलर एंटर नहीं कर पाता। तो अभी मैं इसको एग की बास्केट ही एक इसको यहाँ पे ऐसे ही रख देता हूँ। और ये एक पोक का पीस रह गया था लास्ट टाइम, तो इसको यहाँ पे कर देता हूँ। और पहले मैंने सेल कर दूँ, और इन पे तो कभी कोई मल्टीप्लायर है नहीं, तो अभी इसे ऐसे ही सेल कर देता हूँ मैं। तो 148 एग थे इसके अंदर और इसको सेल कर दिया, तो अभी 13,000 से ज़्यादा डॉलर हो गए हैं। तो अभी 13,000 से ज़्यादा डॉलर हो गए हैं। अपनी एग बास्केट वापस ले चलता हूँ और अभी पहले HARDWARE STORE से चल के एक बार आ, कुछ मेटल पीस परचेज करता हूँ। बास्केट को तो मैं इसके ऊपर रख देता हूँ यहाँ पे ना, क्योंकि पीछे मुझे प्लैंक्स लोड करने हैं। तो HARDWARE STORE तो आ गया और यहाँ से मैं मेटल पीस ले लेता हूँ। और मैं सोच रहा हूँ मैं 300 मेटल के पीस ले लूँ, जिससे ये होगा कि जो मुझे लाइटें लगानी होंगी उनके लिए भी मेटल मुझे चाहिए होगा। तो अभी 50 एक बॉक्स के अंदर आती है, तो मैं यहाँ पे 6 ले लेता हूँ। 6 मुझे कॉस्ट करेंगी 3000 डॉलर, तो मैं क्या करूँ 7 ले लेता हूँ, लाइटें बनाने के काम आ जाएंगी। तो ये 7 ले ली मैंने और इन्हें अभी पीछे मैं लोड कर लूँ इस वाले ट्रेलर के अंदर। चलो इन्हें तो मैंने पीछे लोड कर लिया और अब यहाँ से चलते हैं लेक पे, और लेक के अंदर एंटर करना है। और लेक के अंदर से जितने ये प्लैंक्स मैंने वहाँ रखे हुए हैं वो सारे मुझे उठाने हैं वहाँ से, तो वो 200 से भी ज़्यादा होने वाले हैं। क्या मस्त हवा चल रही है यहाँ पे और क्या बढ़िया लग रहा है इस खेत में, सनफ्लावर के खेत में सोने में, और मस्त व्यू आ रहा है एकदम। और हुआ ये कि कल मुझे यहाँ पहुँचते पहुँचते काफ़ी रात हो गई HARDWARE STORE से लेक के पास, तो मैं रात को यहीं पे गद्दा लगा के सो गया था। और ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है इस खेत में यहाँ पे। बाकी अभी सुबह हो गई है तो अपना गद्दा उठाता हूँ और अब लेक के अंदर एंटर करने की तैयारी करते हैं और वहाँ से अपने प्लैंक्स उठाते हैं। चलो ये खेत वैसे काफ़ी मस्त है यहाँ पे सनफ्लावर का। तो बस अब लेक के अंदर मुझे एंटर करना है और एंटर करने के लिए सीधा मैं गाड़ी लेके जाऊंगा अंदर। अरे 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 ये ये रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, रुको मैं उतर के इसको सीधा करता हूँ।
तो हो गई अपनी गाड़ी सीधी और ये रहा सामने वो जो मैंने कॉटेज छोटा सा बनाया था, मतलब कॉटेज कह लो या लोग हट कह लो, जो छोटा सा मैं यहाँ पे ट्राई कर रहा था बट ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया क्योंकि यहाँ पे PIGS वगैरह मैं रख नहीं पाया था। और बाकी यहाँ प्लैंक्स काफ़ी सारे हैं और यहाँ वुड लॉक्स भी हैं काफ़ी सारे वैसे तो। तो मैं सारे हटा लेता हूँ क्योंकि इनको मैं यूज़ कर लूँगा अभी, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा महंगे आए थे। ये शायद मेरे को दस हज़ार डॉलर से भी ज़्यादा कॉस्ट किया था इन्होंने। तो अभी इतना सारा ये जो फालतू में यहाँ ब्लॉक पड़ा हुआ है, मैं सारे सामान को उसको उठा लेता हूँ। और यही पिग भी यहाँ पे पड़ा हुआ है जो मैं पिग यहाँ पे लेके आया था ट्राई करने के लिए। तो मैं गाड़ी को यहाँ पे लगा के जल्दी से पहले जितने प्लैंक्स गाड़ी में आते हैं लोड कर लेता हूँ। तो अभी काफ़ी सारे वुड प्लैंक्स मैंने लोड कर लिए हैं और इतने वुड प्लैंक्स से अपना काम बन जाएगा। तो इतने वुड प्लैंक्स काफ़ी होंगे, तो इतने वुड प्लैंक्स लेके मैं चलता हूँ और यहाँ से अभी शॉर्टकट लेने वाले हैं। जो यहाँ से एक शॉर्टकट आता है तो वो शॉर्टकट से मैं सीधा अपने रेंज पे पहुँच जाऊँगा। तो यहाँ पे लेक की गहराई ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ पे गाड़ी थोड़ी सी दिख भी जाती है ऊपर से ये रही। और ये यहाँ पे लेक के अंदर और ये वाला व्यू लेक के बाहर से। अब बस लेक के एंड तक पहुँचना है, उसके बाद सीधा गाड़ी हो जाएगी टेलीपोर्ट अपने RANCH के गेट पे। और यहाँ पे दो गहरे गहरे गड्ढे हैं, तो थोड़ा आराम से यहाँ से बचा के बस ये सामने आ ही गया यहाँ पे लेक का एंड। तो ये लेक का यहाँ पे एंड है और यहाँ से टेलीपोर्ट होंगे सीधा अपने RANCH पे।
अरे देवा ये गड़बड़ है बाबा।
टेलीपोर्ट के चक्कर में गेम इतनी बुरी तरह हैंग हो गया था कि जो है गेम क्रैश ही हो गया। और ये तो अच्छा हुआ कि मैंने गेम को सेव कर लिया था, नहीं तो सब कुछ जो है ऐसे ही सारा का सारा हट जाता। और तो अभी यहाँ तो पहुँच गए हैं और अपना काम स्टार्ट करते हैं जो काम मुझे करना था यहाँ पे। पहले तो मैं जो ये मेटल पीस लेके आया हूँ इनसे मैं पहले ग्रीनरी और पीछे विंड मिल रेडी कर दूँ। तो एक मिनट मैं इनके पास ही चलता हूँ यहाँ पे। तो पहले विंड मिल को रेडी कर देता हूँ मैं। तो हंड्रेड मेटल पीस तो लग गए और ये हो गया वन फिफ्टी। तो ये विंड मिल तो रेडी हो गई। और ग्रीनरी में जो है मैंने पहले ही लगा दिया कंक्रीट तो, और ये मेटल पीस भी हो गए कम पूरे, तो ये भी रेडी हो गई। एक बार मैं इसे फिल कर देता हूँ। बाकी अभी ट्रफ्स रेडी नहीं है तो ट्रफ्स में भी फूड नहीं जाएगा, तो एक बार मैं फूड ट्रफ्स भी रेडी कर ही देता हूँ। तो पहले मैं ट्रेलर को आगे लेके चलूँ।
तो ट्रेलर को तो मैंने यहाँ पे खड़ा कर लिया और ये सारे के सारे मैं इनके दरवाजे खोल देता हूँ यहाँ से ना। तो ये रेडी होते ही इसमें खाना आ गया, क्योंकि मैंने पहले ही जो है विंड मिल और ग्रीनरी को रेडी कर दिया है। तो अभी इस पानी वाले को रेडी करते हुए यहाँ पानी भी आ जाएगा। हाँ ये पानी भी आ गया और ये खाना भी आ गया। तो अभी मैं जल्दी से सारे के सारों को रेडी करता हूँ और यहाँ पे भी COWS को मूव करता हूँ। तो इस रो के तो सारे मैंने फ़ूड ट्रफ्स और वाटर बाउल्स रेडी कर दिए। तो ये एक ये वाली रो तो पूरी कंप्लीट है, मतलब यहाँ पाँच COWS के लिए तो बिल्कुल रेडी है। और ये इधर के में तो अभी ये वाले फैंस वाले जो गेट हैं ये भी रेडी करने हैं। तो इधर का तो रेडी है, ये रेडी हो गया, इनको खोल देता हूँ मैं। और बाकी यहाँ पे ट्वेंटी COWS की कैपेसिटी है और इसके ऊपर मैं जो है चीज़ प्रोडक्शन के लिए बनाने वाला हूँ, मतलब ये डिज़ाइन अभी पूरा नहीं है, अभी तो खाली एक ही फ्लोर रेडी हुआ है। इसके ऊपर मैं अभी दो फ्लोर और बनाऊंगा। तो एक फ्लोर तो रहने वाला है चीज़ प्रोडक्शन के लिए और उसके ऊपर एक फ्लोर और होगा जहाँ पे मैं जो भी चीज़ से रिलेटेड या COW से रिलेटेड जो भी सामान होगा स्टोरेज का, वो स्टोरेज के लिए बनाऊंगा ऊपर। तो वहाँ पे स्टोरेज रहने वाली है, उस स्टोरेज में स्टोर कर सकते हैं हम कुछ भी सामान, जैसे जो भी COWS के लिए बकेट्स हो गई, मिल्क कैंस हो गई, या फिर चीज़ का कुछ रॉ मटेरियल हो गया, पैन हो गया, वो सब मैं ऊपर वहाँ पे स्टोर करूँगा। तो इनको भी रेडी कर लेते हैं जल्दी से। और अभी मुझे इसके बाद जो है बीस COW उसको मूव भी करना है यहाँ पे। तो सारे फूड ट्रफ्स और वाटर बाउल्स भी रेडी हो गए हैं और बस ये यहाँ के चार रह गए हैं, तो उसमें से ये तीन ही रह गए हैं अब तो। पर अभी प्लैंक्स ख़त्म हो गए हैं और अब ये एक ही प्लैंक बचा है, मतलब सिर्फ सिंगल पीस है ये। बाकी मैं देखता हूँ शायद कुछ प्लैंक्स इधर उधर पड़े होंगे थोड़े बहुत तो। तो मुझे अभी ट्वेंटी फोर के आसपास प्लैंक्स और चाहिए। और वैसे मैं ये वाले जो अपना प्रोडक्शन फैक्ट्री थी सॉसेज वाली, इसको भी मैंने चेंज किया है। यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे चेंजेस किए हैं, तो इस पर भी ऊपर मैं फ्लोर बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पे भी मैं ये वैसे मुझे हटाने हैं यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे विंडो आने वाली है, तो इनकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। एंट्रेंस के लिए मैं सिर्फ एक ही रखने वाला हूँ, ये वाला गेट। तो इसका काम एक बार जो है अपना COW BARN स्टार्ट हो जाए, उसके बाद इसके काम भी स्टार्ट कर दूंगा मैं। इसमें ज़्यादा काम है नहीं वैसे, मतलब इसका ये फ्रंट का पोर्शन है कंप्लीट करना है। और ऊपर यहाँ पे स्टेयर्स मैंने अंदर बना दिए हैं, एक बार स्टेयर्स भी मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ से स्टेयर्स रहने वाली हैं ऊपर जाने के लिए इस वाले फ्लोर पे, और इस वाले फ्लोर से यहाँ से कनेक्शन रहने वाला है ये सारा यहाँ तक। तो ऊपर भी जो है एक फ्लोर होने वाला है जो बेसिकली स्टोरेज के लिए होने वाला है और नीचे प्रोडक्शन के लिए होने वाला है। बट ये सिर्फ सॉसेज वगैरह की प्रोडक्शन के लिए होगा या मीट बॉल्स वगैरह के लिए। उधर COWS के लिए और चीज़ वगैरह का प्रोडक्शन के लिए इसके ऊपर ही चीज़ फैक्ट्री होगी। बाकी अब भी देखता हूँ कि शायद कुछ वुड प्लैंक्स यहाँ पड़े हों। हाँ ये पड़े हुए हैं, इनसे काम चल जाएगा। तो एक बार इस ट्रेलर को ही पूरा वहाँ ही ले चलता हूँ। और अपना छोटा हाथी काफ़ी दिनों बाद दिखा है, मतलब छोटे हाथी को तो मैं यूज़ करना भूल ही गया था। और ये छोटा हाथी अपनी पहली गाड़ी थी इस गेम की जो सबसे पहले स्टार्टिंग में मिली थी। इसने काफ़ी हेल्प किया है काफ़ी कुछ बनाने में, वैसे काफ़ी पावरफुल थी, इसकी वजह से काफ़ी सारे जो है चीज़ें पॉसिबल हो पाई थी इस गेम में। मतलब जब मैंने पहले COW BARN बनाया था तीन फ्लोर वाला, तो ये गाड़ी बिल्कुल ऊपर तक पहुंच जाती थी, तो इससे मैं प्लैंक्स वगैरह ऊपर ले जाता था, तो काफ़ी ईजी हो गया था मुझे ऊपर तक कंस्ट्रक्शन करना।
और मे भी शायद ये अभी भी फिर से ऐसे ही काम आने वाली है, क्योंकि इस वाले COW BARN के ऊपर भी दो फ्लोर और बनने वाले हैं। तो देखते हैं अभी कि ये गाड़ी शायद फिर से काम में आएगी मेरे, क्योंकि एक यही है जो बिल्कुल ऊपर ईजिली चढ़ जाती है और बाकी और गाड़ियाँ इतनी आसानी से ऊपर वाले फ्लोर्स तक नहीं पहुँच पाती। तो बस ये वाटर बॉल रह गया, ये भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो ही गया है, तो दो प्लैंक और चाहिए। तो ये वाला वाटर बॉल भी हो गया रेडी और बाकी यहाँ का काम रेडी है। तो अब ये अपने COWS के लिए रेडी टू मूव है, अब मैं अपनी COWS को यहाँ मूव करा सकता हूँ। और ये पिग यहाँ बाहर घूम रहा है, इसको तो बाहर घूमने देते हैं, अब इसका क्या कर सकते हैं। वैसे भी ये अब जैसे बड़े होते आ रहे हैं, मैं इनको बेचे जा रहा हूँ। और वैसे अभी कुछ दिनों में इनका सॉसेज का काम भी स्टार्ट होने वाला है, तो पॉक सॉसेज भी बनाएंगे। तो अभी नेक्स्ट डे हो गया है और अभी जो है मैं एक बार दिखा देता हूँ यहाँ पे कि अंदर सब कुछ रेडी है। और अभी मुझे फ़िलहाल ये वाली गाड़ी बैठानी पड़ेगी क्योंकि मुझे COWS को यहाँ मूव करना है और COWS को मैं ट्रक में लोड करके मूव करने वाला हूँ। और अभी यहाँ पे तो खाना आ चुका है, इन सब में भी आ गया है और यहाँ पे नहीं आया क्योंकि जो पीछे ग्रेनरी थी वो सारा का सारा जितना खाना था उसमें सारा का सारा यूज़ हो गया है, क्योंकि अभी कैपेसिटी इतनी ज़्यादा हो गई है। यहाँ पे ट्वेंटी COWS के खाने के लिए है और एक COW के खाने के ट्रफ में ट्वेंटी के जी आ जाता है। और ये अपनी ग्रीनरी की पूरी कैपेसिटी टू हंड्रेड के जी थी, तो मतलब ये सिर्फ दस में ही जो है कंप्लीट हो गई। अब इसको मुझे एक बार फिर से फिल करना पड़ेगा और मैं जैसे ही पुश करूँगा ये देखो हंड्रेड के जी फिर से चला गया। तो अभी इसको फिर से फिल कर देता हूँ मैं। तो ये तो हो गया और बाकी पानी तो अनलिमिटेड है ही, तो विंड मिल से पानी तो अपने आप आता ही रहेगा। बाकी मैं अभी गाड़ियों को हटाऊँ, यहाँ पे जगह बनाऊँ और COWS को ट्रक में लोड करके यहाँ पे मूव करना शुरू करूँ। तो अभी तो फिलहाल गाड़ियों को यहाँ पे थोड़ा सा आगे करके छोड़ देता हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि ट्रक में मैं सोच रहा हूँ कि मैं COWS को लाकर ट्रक को सीधा अंदर ले जाऊँ COWS को अनलोड करने के लिए। तो ये अपनी एटीवी को मैं खड़ा कर देता हूँ यहाँ पे, ये खड़ी होगी अपनी एटीवी और छोटे हाथी को मैं यहाँ पीछे खड़ा कर देता हूँ। चलो छोटा हाथी पीछे हो गया। अब बस मैं वो COWS को ट्रक में लोड करना है, उसके बाद देखता हूँ कि शायद इजीली ट्रक को अंदर ले जाके COWS सीधा अनलोड हो जाए। अभी भी काफ़ी सारी मुर्गी जिंदा है, इनका खाना बंद किया अब तो शायद चार दिन से भी ज़्यादा हो चुके हैं, बट पता नहीं इन्होंने कौन सा टॉनिक पिया हुआ है कि ये अभी तक जो है ऐसे के ऐसे ही हैं। चलो इनका भी थोड़ा और वेट करना पड़ेगा क्योंकि जब ये इनका काम तमाम हो जाएगा उसके बाद मैं इन्हें स्किन करूँगा और स्किन करके फिर इन्हें इनके जो है चिकन को बेच के आ जाऊँगा। बाकी अभी यहाँ से मैं COWS को पहले चार COWS को ले लेता हूँ, चार चार करके मुझे COWS को ले जाना पड़ेगा। तो अभी कोई COW इधर क्यों नहीं आ रही? एक मिनट, मैं तो रास्ता छोड़ा नहीं था जाने के लिए। अच्छा अंदर जाने के लिए मैं ये लगा सकता हूँ ना, यहाँ से इसको लगा लेता हूँ, इस पर चढ़ के अंदर पहुँच जाता हूँ। ठीक है, तो अरे इसको अब खोलो और आओ। अब किस किस का एक एक करके सबको लेके चलता हूँ।
तो इस वाली को भी लोड करता हूँ, दो लोड हो गई और अब एक ये वाली। इधर क्या हो रहा है, इधर आओ, आओ अपने नए घर जाने की तैयारी करो। और ये वाली जो जगह है ये दे दूंगा मैं PIGS को। बाकी अभी यहाँ से काफ़ी सारा सामान मूव करना पड़ेगा। पहले COWS मूव करनी है, उसको इनकी बकेट्स, मिल्क कैन वगैरह सब मुझे मूव करनी पड़ेंगी वहीं पे। तो चार COWS तो आ गई, चार चार करके लेके चलते हैं। तो यहाँ पे ट्रक को मैं सोच रहा हूँ रिवर्स करके लेके जाऊँ, बट रिवर्स करने में ये नहीं पता कि जब मैं ट्रक से उतरूंगा तो किधर की साइड उतरूंगा। एक बार देख लेते हैं वैसे यहाँ पे। नहीं, ट्रक ऐसे जा नहीं पा रहा क्योंकि ये ऊपर छत से टच हो रहा है। तो इधर जाने की जगह थोड़ी सी चाहिए मेरे को अंदर। बाकी एक और चीज़ है यार, COWS तो सीधा बाहर उतरेंगी ऐसे तो। मैं तो ट्रक को फिर ऐसे करता हूँ, ट्रक को मैं थोड़ा सा साइड से लगाता हूँ करके ना, ऐसे देखता हूँ एक बार कि COWS किधर उतरेंगी। तो अभी मेरे को एक बार बाहर जाना पड़ेगा पहले। तो ये आ गया मैं बाहर, और काव किधर उतरने वाली है और किधर, ओ वाह, काव सीधा अंदर उतरी है, तो फिर तो ठीक है। फिर फटाफट से एक काव बाहर उतर गई। हम्म, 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 इसको यहाँ पे एक बार चढ़ाता हूँ और अब ये अंदर उतर गई। तो ये चारों COWS तो अंदर आ गई हैं और एक बार मुझे अंदर जाना पड़ेगा अब। तो पहले मुझे ट्रक, और ये काव छत के ऊपर कैसे चढ़ गई? अरे साइड में उतरना था, ये छत के ऊपर कहाँ से उतर गई यार? ये तो सर्कस दिखा रही है यहाँ पे। रुको, अभी उतरेगी भी नहीं, मुझे पता है इतनी आसानी से ना। उतर जाओ गऊ माता, नीचे उतर जाओ, उतरो उतरो। अभी औरों को भी लेके आना इतना टाइम नहीं है, और ये उतरने वाली है नहीं, मुझे पता है ना, ये नहीं उतरी। और बाकी सब भी भागने लग गए। नहीं भागने का नहीं, भागने का नहीं, अंदर आओ, अंदर आओ, अंदर अंदर अंदर, यहाँ पे, यहाँ पे फटाफट से। चलो ये वाली तो अंदर आ गई, और एक वो वाली खुद ही अंदर है। इसका गेट लगा देता हूँ मैं जल्दी से। नहीं नहीं नहीं, भाग मत, भाग मत, भाग मत, भाग मत, भाग मत, भाग मत, नहीं ठीक है। और ये किधर, इधर जाना है, कोई बात नहीं, ऑप्शनल है, ऑप्शनल है, सब चीज़ ऑप्शनल है, हम इधर भी रख सकते हैं। अरे गौ माता हो, आ जाओ अंदर, आओ अंदर। एक तो सेपरेट सेपरेट जगह दी है, बिल्कुल प्राइवेट स्पेस, एकदम अलग अलग सबका, कि कोई बिचकुच ना हो, आराम से रहो यहाँ पे। और इसको कहाँ से उतारूंगा मैं अभी? बाकी अभी इस वाली गाय को उतारने के लिए मुझे देखना पड़ेगा कि मुझे पता है इतनी आसानी से नहीं उतरेगी ये, तो मैं इसको एक काम करता हूँ, पीछे लेके चलता हूँ थोड़ा सा। नहीं, यहाँ पे भी नहीं उतर रही है। एक मिनट पीछे टच करके देखता हूँ, हो सकता है छत पे उतर जाए यहाँ से। एक मिनट पूरे ट्रक को ही फ्लिप करके देखता हूँ।
उतर गई उतर गई, छत पे उतर गई, कोई बात नहीं, छत पे है। अब छत से तो मैं बाद में इसको ले ही लूँगा यहाँ से, क्योंकि मुझे ऊपर भी काम करना ही है। मैं बाकी COWS को यहाँ पे मूव करता हूँ फटाफट से।
Seven hours later.
तो मैंने अभी अपनी सारी COWS को यहाँ पे मूव तो कर दिया है और एक COW ऊपर रह गई है तो इसको भी बाद में मैं उतार लूँगा। बाकी इसके अलावा सारी COWS मैंने यहाँ मूव कर दी हैं अंदर। तो मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये सारी COWS अपने अंदर आ चुकी हैं और ये काफ़ी सही लग रही हैं और बस एक COW का रहता है कि जो ऊपर घूम रही है। तो बाकी जितनी भी COWS थी सब अपने अपने यहाँ पे आ चुकी हैं और ये काफ़ी सही लग रहा है यहाँ पे खुला खुला वैसे भी। और ये वाला गेट, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, बाहर नहीं बाहर नहीं। हाँ हाँ ये वाला गेट थोड़ा मेरे को ऐसे लगा कि ये सही से बंद नहीं हुआ था। हाँ अब ये सही से बंद हो गया, पहले थोड़ा टेढ़ा बंद था। तो अभी ये सारी COWS यहाँ पे हैं और बिल्कुल सही टाइम पे मैंने मूव कर दिया क्योंकि बाहर काफ़ी ज़्यादा बारिश होने लग गई है। तो अभी इन COWS का बाकी और सामान भी मुझे उठा के लेके आना है, मतलब इनकी जो बकेट्स मैं मिल्क निकालने के लिए यूज़ करता हूँ और जो मिल्क कैन है वो लेके आनी है। और बाकी अभी यहाँ पे लाइट्स वगैरह का इंतजाम भी करना है मुझे। अभी तो ये सारी COWS काफ़ी सही लग रही है यहाँ पे देखने में। और बाकी मैं यहाँ पे लाइट्स वगैरह लगा दूंगा और हो सका तो मैं यहाँ पे गेट भी लगा दूंगा, बट अगर गेट की रिक्वायरमेंट हुई तो मैं लगाऊंगा। वैसे रिक्वायरमेंट है नहीं यहाँ पे गेट की, बिना गेट के काफ़ी खुला खुला लग रहा है। और ऊपर यहाँ पे चीज़ फैक्ट्री आने वाली है और उसके ऊपर वहाँ पे स्टोरेज हाउस आने वाला है। और एक इस गाय को मैं उतार लूँगा जब मैं ऊपर चीज़ फैक्ट्री का काम शुरू करूँगा। और बाकी आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।